नमस्कार News 111 में आपका स्वागत है मैं हूँ पूजा वर्मा जिस तरीके से गुपते गुपते स्वर पांडे अक्सर अपने फेस्बुक पेट से लाइव होते रहते हैं और लगतार संदेश जो भी उनका रहता है वो लोगों को देते रहते हैं पिछले दिनों भी उनको दे देश के द्वारा तमाम उनकी जो बाते हैं वो समझे और उसके अनुरूप जो है अनुकूल जो है वो काम करे और समाज में शांती और सोहदर का जो महौल है वो बना रहे तो जिस तरीके से कल भी जीज़ेपी गुपतेश्वर पांडे ने अपने फेस्बुक पेट से बिचल मची हुई है तो वही उन्होंने ये भी संदेश दिया कि लोग जो है वो मिलकर सौहाद्र और सांति पूर्ण जो है वो बिहार में रहे क्या कुछ कहां उन्होंने आई आपको सुनाते हैं नमस्कार मैं गुपतेश्वर पांडे डीजीपी बिहार आप बिहार के बारोग करोड लोगों को आम जन्ता को नौज़वानों को सब लोगों को प्रणाम करता हूं और नोत करता हूं कि अब कुद्सों का सीजन प्रारम हो गया है मुहरम है मुहरम के बाद चट दिवाली दसहरा और फिर बाद में हो लिए रामनोमी ये तोहार लगातार अब चलेंगे अप्रील तक बिहार जैसा मैं पहले भी कहता आया हूँ सामपरदाइक सदभाव की धर्ती है बीरों बल्दानियों सहीदों त्यागियों करांतिकारियों की धर्ती है पीरों मौल्बियों संतों रिशियों मनीशियों की धर्ती है बिहार की धर्ती से सांती का संदेश दुनिया के कोने कोने में गया है उद्द की धर्ती है महाबीर की धर्ती है सांती की धर्ती है अहिसा की धर्ती है ऐसा देखा जाता है कि जब भी कोई त्योहार आता है चाहे वईद हो या महर्वम हो राम नौमी हो या दसहरा हो कुछ असामाजिक तत्वा महोल को खराब करने की कोशिश करते हैं कुछ लोग ना समझी में उलश जाते हैं गली का जगड़ा, नली का जगड़ा, आपस का जगड़ा छोटी छोटी बातों पर जो आपसी विवाद होते हैं उनका रूप भी सामपरदाइक हो जाता है यह बहुत दुरभाग्य प्रूम है हमें यह सोचना चाहिए कि समाज में अगर दूसर अमदाइक लोगों के बीच में कटुता रहेगी द्वेश रहेगा और किसी परकार के संघर्स की स्थित्य उत्पन होगी तो उसामपरदाइक सोहर्द बिगड़ेगा और इससे फाइदा किसको है किसी को फाइदा नहीं होता सबका नुकसान होता है और क्यों नुकसान होता है खास करके जुआउं का तो बहुत नुकसान होता है क्योंकि आप जानते हैं एक नीत पुलिस मुख्याले ने बनाई है कि इस तरह के मामले में जो भी पकड़े जाएंगे जिनका नाम आएगा उनका नाम गुंडा पंजी में धर्ज किया गया गुंडा पंजी ठाने की एक स्थाई पंजी है एक बार गुंडा पंजी में नाम हो गया, केस होगा, मुकदमा होगा, ट्राइल होगा, जेल जाएंगे, सजा मिलेगी ये बात अलग है लेकिन इसके अलावे गुंडा पंजी में नाम एक बात धर्ज हो गया तो भारी संकट है किसी परकार के अस्त्सस्त की अनिजब्टी नहीं मिल सकती लाइसेंस नहीं मिल सकता आपका चरित सत्यापन सर्टीफिकेट नहीं मिل सकता सरकारी नोकरी तो मिल ही नहीं सकती चपरासी की भी चोकिदार की भी आप मेधावी हैं आपका भौश से हैं आप डॉक्टर हो सकते हैं इंजीनियर हो सकते हैं आप I.S. हो सकते हैं आप I.P.S. हो सकते हैं है तो कोछ भी हो सकते हैं लेकिन फारी निधा वेकार हो जाएगि क्योंकि आपको शरी तरुक्ष ठ्याप那個 जो है वहो नहीं मिलेगा तो जब नौकरी में जोइन करता हादिमी तो च्रेक्टर सर्टिफिकेट लेना पड़ता है उसमें आपके वो सर्टिफिकेट में आपको गुंडा लिख करके दिया जाए तो आप किसी भी सरकाजी नौकरी के लिए बेकार हो गए और प्राइवेट में भी आपको नौकरी मिलने में दिक्कत होगी जूटे केस में अगर आपका नाम भी आएगा तो निस्पक्षन संधान करना मुश्किल होगा और इसके आलावे आपका अपराधिक इतिहास बनेगा जब-जब भी वहां किसी तरह की समस्या होगी सामपरदाइक सोहार्द बिगड़ेगा कोई फसाद की स्थिति आएगी तब तक तब तक आपका नाम आएगा तो जब-जब कुछ होगा तब-तब आपको खोजा जाएगा तो आप पर मुकदमों की संख्या बढ़ती जाएगी निगरानी कारवाई हो सकती है जिसको कहते हैं आपको थाने में हाजी देने को कहा जा सकता है आपकी प्रावेसी खतम हो सकती है आपके घर कभी पुलिस दर्टक दे सकती है बिना किसी वारंट के निगरानी कारवाई में आप अगर आ गये तो यह सब नौजवानों को समयना चाहिए आप पर CCX भी लग सकता है CCX इतना खराब चाहिए आप जानते हैं और नोकरी, बिजनेस, नेतागीरी भी करने कर सोके तो नेतागीरी करने भी लाइक नहीं रहेंगे क्योंकि छोटे केस में, छोटे अपराद में भी आपको सजा मिल गई तो किसी तरह का चुनाव नहीं लड़ सकते तो इस तरह से हमारे नوجवान चुकी इतनी बातें नहीं जानते हैं इसलिए कुछ लोग कावे में आ जाते हैं इसलिए तमाम किशोरों को, तमाम नوجवानों को बिहार की बारा करोड आवाम से मैं अपील करता हूँ कि बिहार की शान, बिहार की गर्मा, बिहार की मर्यादा, इसी में है कि हर पर्व तवहार और वैसे भी पूरे सूबे में सामपरदाइक सद्वाओ का महौल भना करते रख रख जो पुलिस को निर्देश दिया गया है कि जहां जो समपरदाइक सद्वाओ विगाडने कोशिश करें, किसी जाद के हों, किसी मज़ब के हों, उनके साथ किसी भी कीमत पर कोई भी मरववत न की जाए, किसी परकार की पैर भी नहीं सुनी जाए और ऐसे लोगों को बुग किया जाए, ऐसे लोगों का नाम गुणना पंजी में लाये लेकिन अभी मेरा व्यक्तिगतन हो यह है या या साथवा महीना है छे महीना पहले में डी-जी-पी बना था उसके बाद कई उत्सोओ आए उसके बाद होली का टेवहार आया रामनोमी का टेवहार आया सब्वे बराद गुजरी चुनाव भी गुजरा और तो हर इद भी आई गई लेकिन कहीं भी संपरुन बिहार में कोई सामपरदाइक फसाद या सामपरदाइक गंबीर संकट पैदा नहीं हुआ ये मेरे चलते नहीं हुआ और ये क्योल बिहार पुलिस के चलते नहीं हुआ मलकि बिहार की बारह करूर अवान के सहयोग कारण हुआ, वही सहयोग मुझे इस महरम में भी चाहिए, वही सहयोग मुझे आने वाले दसहरा में भी चाहिए, दिवाली में भी चाहिए, छट में भी चाहिए, ठोली में भी चाहिए, रामनोमी में भी चाहिए, आईए मैं आपसे प्राधना करता हूँ, बिहार सरकार इश्यु सासंद की सरकार है, बिहार सरकार हर किमत पर सामपरदाई की सद्वाव बनाए रखना चाहती है, हम सब मिल करके बिहार की गर्मा को बचाए रखने के लिए, बिहार की मर्यादा को बचाए रखने के लिए, ऐसा फ्रेम और सद्वाव का महौल बनाएं, कि हमारे मुहर्रम सहीत आने वाले सभी त्यवाद सांती प्रुण महाल में गुजर जाए मेरा आप सबों को प्रणाम मैं गुपते सुर पांडे डीजी पी बिहार फिलाल इतना ही तमाम ऐसे खबरों के लिए हमारी यूटीव चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाना ना भूले नमस्कार न्यूस वन अलेवन के वीडियोज को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबाएं